किस तरह लिया एक बंदर ने एक दुष्ट राजा से बदला। जय श्री कृष्ण बंधुओं, स्वागत है आप सभी का Gopesh gyan YouTube channel में। आज का प्रसंग बहुत ही ज्ञानवर्धक है। मुझे उम्मीद है कि इस प्रसंग से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो आइए विलंब ना करते हुए कहानी शुरू करते हैं। किसी नगर में चंद्र नाम का राजा रहता था। राजा के पुत्र हमेशा बंदरों से खेलते रहते थे, उन्हें खिलाते पिलाते रहते थे। राजपुत्रों की सवारी के लिए राजा ने कुछ मेड़ों को अपने घर में बांध रखा था, जिन पर राजा के छोटे छोटे पुत्र सवारी करते थे। उनमें से एक मेड़ा कुछ चटोर स्वभाव का था, जो चुपचाप रसोई में जाकर वहां रखी सामग्री को खा लेता था। रसोई उस मेड़े को भगाने के लिए जो हाथ में पड़ता था उसी से मारने लगते थे, कभी लकड़ी तो कभी बर्तन। उधर उन बंदरों की टोली में एक बहुत ही बुद्धिमान वृद्ध बंदर था। उसने सोचा कहीं इन रसोइयों और मेड़ों की लड़ाई इन बंदरों के सिर पर ना आ जाए, क्योंकि इस मेड़े को अन्न का स्वाद लग गया है और गुस्से में रसोइये जो कुछ मिलता है उसी से मारने लगते हैं। अगर कभी किसी दिन रसोइये ने जलती हुई लकड़ी से मेड़े को मारा तो मेड़ा अपने आप जल उठेगा और जलते हुए वो अस्तबल की ओर भागेगा, जहां घोड़े बांधे जाते हैं। घास फूस से बना हुआ अस्तबल जल उठेगा, फिर घोड़े भी आग में जलने लगेंगे। घोड़ों के चिकित्सक ने कहा है कि बंदरों की चर्बी से घोड़ों की जलन शांत होती है। यही सोचकर उस बुद्धिमान बंदर ने समस्त बंदरों को बुलाकर उनसे कहा, देखो, जहां मेड़ों के साथ रसोईदारों की लड़ाई होती है वहां बंदरों का नाश होगा, इसमें कोई शक नहीं है। जिस घर में रोजाना कलह होती हो, जिन्हें अपनी जान प्यारी हो, उन्हें वो घर छोड़ देना चाहिए, क्योंकि कलह से महल खत्म हो जाते हैं, गाली गलौज से मित्रता, बुरे राजा से राष्ट्र और बुरे काम से यश खत्म हो जाता है। बुद्धिमान बंदर कहने लगा, भाइयों, सबके खत्म होने से पहले ही हमें यह महल छोड़कर वन में चले जाना चाहिए। बुद्धिमान बंदर की बात सुनकर कुछ घमंडी बंदर कहने लगे, अरे महाशय, बुढ़ापे से तुम्हारी अकल मारी गई है। हम सब यहाँ का आनंद छोड़कर जो राजपुत्रों के द्वारा दिया गया भोजन और अमृत जैसे फल छोड़कर तुम्हारे कहने से वन में भाग जाएं, वहां हमें क्या मिलेगा? वही कड़वे तीखे नमकीन और रूखे फल। बुद्धिमान बंदर कहने लगा, अरे मूर्खो, तुम सब इस सुख का नतीजा नहीं जानते हो। यही सुख तुम्हारे लिए जहर के समान है। मैं अपने कुल का नाश होते नहीं देख सकता, इसीलिए मैं अभी जंगल में चला जाता हूं। बंधुओं, इसीलिए कहते हैं कि अनुभवशाली व्यक्ति संकट आने से पहले ही स्थिति को भांप लेता है और वो उस संकट से पहले ही निवारण कर लेता है। और अनुभवहीन व्यक्ति चाहे कितना ही पढ़ा लिखा क्यों ना हो, वो समय रहते उस संकट से अपना बचाव नहीं कर पाता है। धन्य है वे लोग जो दुख में पड़ा हुआ मित्र को नहीं देख पाते, अपने ही जगह में दुख, देशभंग और खानदान का विनाश नहीं देखते। इतना कहकर वो वृद्ध और बुद्धिमान बंदर जंगल में चला गया। उधर क्या हुआ, उस बंदर के जाने के दूसरे दिन ही वो मेढ़ा रसोई में भोजन खाने के लिए चला गया। रसोईदार को जब कुछ नहीं मिला तो उसने अधजली लकड़ी से उसे मारा, जिससे उस मेढ़े के शरीर में आग लग गई और वो मिमियाता हुआ वहां से भागा और घोड़ों के अस्तबल में घुस गया। जमीन पर बहुत सी घास फूस पड़ी थी। जब वो उस पर लौटने लगा, जिससे आग चारों तरफ फैल गई, जिससे बहुत से घोड़ों की आंखें फूट गईं और वे मर गए और बहुत से घोड़े अपनी रस्सी तोड़कर अधजले शरीर के साथ इधर उधर भागने लगे। इससे राजा ने घोड़ों के वैद्यों को बुलाकर पूछा कि शीघ्र बताइए कि इन घोड़ों के जले हुए शरीर की जलन शांत करने के लिए क्या उपाय है। घोड़ों के वैद्य ने बताया, महाराज, जैसे सूर्योदय से अंधेरा नष्ट हो जाता है, उसी तरह बंदरों की चर्बी से घोड़ों के शरीर की जलन नष्ट हो जाएगी। बंधुओं, यह सुनकर राजा ने तुरंत बंदरों को मरवाने के आदेश दे दिया। राजा के आदेश पाते ही नगर के सारे बंदर मार दिए गए। जब यह खबर उस बुद्धिमान बंदर ने सुनी जो सबको छोड़कर जंगल में चला गया था, तो उसे बहुत दुख हुआ, क्योंकि उन बंदरों के दलों में उसके भी परिवार के सदस्य मारे गए थे, जिससे उसे गहरा दुख प्राप्त हुआ। अब वो सोचने लगा कि उस दुष्ट राजा ने हमारे पूरे परिवार को मिटा दिया, अब उससे किस तरह बदला लिया जाए। एक दिन प्यास से व्याकुल होकर वो बूढ़ा बंदर घूमता हुआ कमल से भरे हुए एक तालाब पर पहुंचा। वहां जाकर उसने देखा कि तालाब के किनारे जलचरों के पैरों के निशान उस तालाब में जाते तो हैं पर निकलते नहीं। अवश्य ही यह किसी दुष्ट जलचर का घर है। यही सोचकर बंदर ने कमर के नाल से तालाब में बिना घुसे ही दूर से खड़े होकर जल पी लिया। उसी समय तालाब के बीच से रतनमाला पहने हुए एक राक्षस निकलकर बंदर से बोला, अरे भाई, जो तालाब में घुसता है वो मेरा भोजन बन जाता है, पर तू तो बड़ा चतुर निकला जो जल में घुसे बिना ही जल पी लिया। मैं तुझसे बहुत प्रसन्न हूं, तू जो मुझसे मांगेगा वो वस्तु मैं तुझे दे दूंगा। बंदर ने कहा, तू कितना खा सकता है? राक्षस बोला, जितने लोग पानी में घुस आएंगे मैं सबको खा लूंगा, मगर पानी से बाहर तो मुझे एक सियार ही हरा देगा। बंदर कहने लगा, राक्षस, यहाँ के राजा से मेरी दुश्मनी है, यदि तू यह रतनमाला मुझे दे दे तो मैं राजा को उसके परिवार सहित लालच दिखाकर इस तालाब में घुसा दूंगा और फिर तू सबको खा जाना, तेरी भूख मिट जाएगी और मेरा बदला पूरा हो जाएगा। बंदर की बात सुनते ही राक्षस ने खुश होकर रतनमाला बंदर को दे दी।
बंदर उस रतनमाला को पहनकर इधर उधर घूमने लगा। रतनमाला देखकर सब लोग पूछने लगे, अरे भाई, ये सूर्य की तरह दमकती हुई रतनमाला तुम्हें कहां से मिली? बंदर कहने लगा, मित्रों, जंगल में किसी गुप्त स्थान पर कुबेर देवता ने एक तालाब बनाया है। उसमें रविवार के दिन सूरज उगने पर जो नहाता है, कुबेर की कृपा से वो ऐसी ही रतनमाला पहनकर बाहर निकलता है। सज्जनों, इधर राजा चंद्र ने जब ये समाचार सुना तो उसने बंदर को अपने दरबार में बुलवाया और उससे पूछा, अरे बंदरों के सरदार, क्या ये सच है कि रतनमालाओं से भरा हुआ कोई तालाब है? बंदर ने कहा, हाँ महाराज, मेरी रतनमाला इस बात का सबूत है। बंधुओं, लोभ बस राजा बंदर की चिकनी चुपड़ी बातों में आ गया और वो अपने साथियों के साथ बंदर के पीछे पीछे उसी तालाब के पास पहुंचा। बंदर मन ही मन में सोचने लगा, हे तृष्णा देवी, तुझे नमस्कार है। धनवानों को भी तू खराब काम में लगाती है और दुर्गम स्थानों में घुमाती है। सौ का मालिक हजार चाहता है, हजार का मालिक लाख चाहता है, लखपति राज्य चाहता है और राज्य पद पर बैठा हुआ स्वर्ग का अधिपति बनना चाहता है। बुढ़ापे से बाल सफेद हो जाते हैं, कमजोर दांत टूट जाते हैं, आंखें कमजोर पड़ जाती हैं, कान बहरे हो जाते हैं, मगर लालच हमेशा जवान रहता है। लालच में आकर राजा ने बंदर के बताए अनुसार अपने समस्त साथियों को तालाब में घुसा दिया। उन सबको राक्षस खा गया। जब तालाब से कोई बाहर नहीं आया तो राजा चिंतित होने लगा। बंदर एक पेड़ पर चढ़कर कहने लगा, अरे दुष्ट राजा, पानी में रहने वाले राक्षस ने तेरे साथियों को, तेरे परिवार को खा लिया है। तूने मेरा परिवार नष्ट किया, मैंने तेरा परिवार नष्ट करवा दिया। जैसे को तैसा, हिंसक से बदला, दुष्ट के प्रति दुष्टता, इसमें मैं दोष नहीं मानता। बंधुओं, जो लालच से काम करता है वो नतीजे के बारे में नहीं सोचता। जो मनुष्य किसी कार्य के परिणाम को जाने बिना ही करता है वो हिम्मती तो हो सकता है, पर उस कार्य में उसे दुख ही मिलता है। और अंत में एक बात और कहना चाहूंगा, जो धन अत्यंत कलेश उठाने से प्राप्त होता हो, धर्म का उल्लंघन करने से मिलता हो और शत्रु के सामने सिर झुकाने से मिलता हो, उसमें आप मन ना लगाइए। बंधुओं, यदि ये video आपको पसंद आया हो तो video को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। हम आपको ऐसी ही ज्ञानमयी video लेकर आते रहते हैं। आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्ण, जय श्री राम।